हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़ा, जिसे आप एक बार खा लिए तो आपके फेवरेट पकौड़ा लिस्ट में ये सबसे ऊपर आएगा। सच में यार, इसका टेस्ट ऑसम होता है। तो इसे मैंने कैसे बनाया है चलिए देख लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे बेसन। तो फ्रेंड्स, बेसन आप उसी हिसाब से लीजिएगा जितना आपको बनाना है। तो मैं यहाँ ये चने का बेसन यूज की हूँ। तो इसे सबसे पहले हम बाउल में डालेंगे। तो यहाँ मैंने इस कप से एक कप यहाँ बेसन डाल दिया है, आधा कप बेसन और ले लेंगे। आप घर का कोई कटोरी कप सेट कर सकते हैं मेजरिंग के लिए। और जिस कप से हमने बेसन लिया है उसी कप से एक कप पानी ले लिया है। तो आधा पानी पहले डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। एक ही बार आप पूरा पानी डाल देंगे तो लम्स बन जाएंगे। और ये देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट हमारा बन गया। तो अब जो ये बचा हुआ पानी है ये भी इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि बहुत पतला घोल हमें नहीं बनाना है। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल फ्लोइंग है लेकिन पतला नहीं है। तो अब इसमें स्वादानुसार हम नमक ऐड कर देंगे और इसमें आधा चम्मच अजवाइन ऐड कर देंगे, हींग ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, हींग बेसन में ज़रूर डालिएगा क्योंकि यह हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। दो से तीन चुटकी हल्दी पाउडर डाल देंगे और दो से तीन चुटकी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इससे ज़्यादा हल्दी और लाल मिर्च पाउडर मत डालिएगा, नहीं तो ये जो हमारा पकौड़ा है फ्राई करने पर काला पड़ जाता है। तो आप देख सकते हैं इसे बहुत अच्छे से हमने फेंट के तैयार कर लिया है। अब इसे हम रेस्ट पर रखेंगे तो कम से कम आधे घंटे के लिए रेस्ट पर रख देंगे। फिर नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। तो हमने यहाँ छोटा वाला जार ले लिया है। इसमें हम कुछ मसाले पहले दरदरा पीस के तैयार करेंगे। तो एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ और 10 से 12 काली मिर्च और एक चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे और इसे दरदरा पीस के तैयार कर लेते हैं। फाइन पीस के नहीं तैयार करना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल ये दरदरा है, कुछ साबुत भी आपको दिख रहे होंगे। तो ये मसाला परफेक्ट है। इसे एक कटोरी में हम अलग रख लेंगे और फिर से कुछ मसाले पीस लेते हैं। तो इसे भी फाइन नहीं पीसना है। इसमें हमने चार से पाँच हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा काट के डाल दिया है। इसको भी हम ऐसे ही दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले ले लेंगे मिर्च को। तो मिर्च हमने यहाँ 250 ग्राम लिया है। इसको पानी से अच्छे से धुल के और पानी अच्छे से सुखा लिया है। आप चाहें तो इसे कपड़े से भी पोंछ सकते हैं, पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और जो मिर्च है बिल्कुल ताज़ी होनी चाहिए, जिससे हमारा ये पकौड़ा बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो हम पहले इसमें एक चीरा लगा लेंगे नाइफ़ की हेल्प से।
और इसके जो बीज हैं उसको निकाल देंगे। तो फ्रेंड्स, निकालते टाइम थोड़े से मिर्च टूट जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, आप मिर्च के बीज को ऐसे नाइफ़ की हेल्प से निकाल दीजिएगा। तो अच्छे से बीज निकालने के बाद फ्रेंड्स, हम इसके जो बीज थोड़े बहुत बचे रहेंगे उसको झाड़ के निकाल देंगे और बीज को हम फेंकेंगे नहीं। इस तरीके से सारे मिर्च से बीज हम अलग कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारे बीज को मिर्च से निकाल दिया है और इसको एक अलग प्लेट में रख लिया है। इसका भी यूज़ कहाँ करना है मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हमने पैन चढ़ा लिया है और इसमें डाल देंगे एक चम्मच सरसों का तेल और इसमें जो हमने ये मसाला पीस के रखा है इसको डाल देंगे और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तो हम जो हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट बनाए हैं इसको भी डाल देंगे। और फ्रेंड्स, इसको हम एक से दो मिनट तक एकदम लो फ्लेम पर भूनेंगे। जब तक भूनेंगे जब तक इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगी। अब हम इसमें दो पिंच हींग डाल देंगे और डाल देंगे हम इसमें ये मिर्च का बीज जो हमने निकाल के रखा था। भूनने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होगा और पक भी जाएगा, यानी कुक हो जाएगा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये मिर्च भी मिक्स हो जाएगा तब हम डाल देंगे इसमें आलू। और ये छोटे साइज़ का आलू हमने बॉयल कर लिया था। आप चाहें तो बड़े आलू को भी उबाल के और इसमें डाल सकते हैं मैश करके। तो इसको अच्छे से स्पैचुला से दबाते हुए मिक्स करते हुए हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। आप देख सकते हैं पैन को भी ये बहुत अच्छे से छोड़ रहा है, आलू अच्छे से कुक हो चुका है। तो इसमें अब डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती, काला नमक आधा चम्मच और स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक ऐड कर देंगे। आधा चम्मच Garam masala ऐड कर देंगे। इससे ज़्यादा अब हम इसमें कुछ नहीं ऐड करेंगे। एक मसाला और है जो हम गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ऐड करेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला भी अच्छे से मिक्स हो चुका है और पैन को भी ये आलू बहुत अच्छे से छोड़ दिया है। तो ये आलू और मसाला बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया। अब डाल देंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर। पकौड़े में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, नहीं हो तो नींबू का जूस ऐड कर दीजिएगा, उससे भी ये बहुत ही चटपटा बनेगा। तो अब हम इसे ठंडा हो जाने देते हैं। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम अपने मिर्च को ले लेंगे और मिर्च में ये जो हम आलू का मिक्स बना के रखे हैं इसको थोड़ा सा लेंगे, इसको हाथों में ऐसे लंबा कर लेंगे और अब हम इसको मिर्च में अच्छे से भरेंगे, यानी फील करेंगे।
तो अच्छे से इसको फील करना है ताकि अच्छे से ये पूरा अंदर से फील हो जाए, बिल्कुल एकदम टाइट मिर्च के शेप में आ जाए। ये देखिए अच्छे से हमने आलू को फील कर लिया है। और फ्रेंड्स आप चाहें तो इसे ऐसे ही बेसन में फ्राई कर सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। इसके ऊपर भी हम आलू का एक कोट करेंगे। तो इसके लिए आप हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लीजिएगा और आल मिर्च पर ऐसे ही आलू का कोटिंग करिएगा। हाथ में अच्छे से पानी लगा लेंगे तो आलू आपके हाथ में नहीं चिपकेगा और अच्छे से मिर्च पर सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसको थोड़ा सा शेप देंगे मिर्च का और ऐसे ही हम बना के पूरा रख लेते हैं। ये देखिए, पानी या तेल आप हाथ में ज़रूर स्प्रेड कर लीजिएगा इसको बनाने के लिए। तो यहाँ हमने कुछ बना लिया है, तब तक इसको फ्राई कर लेते हैं। फ्राई जब तक करेंगे तब तक और भी हम जो मिर्च रखें उसको कवर कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए सबसे पहले बेसन को अब हम चेक कर लेते हैं। बेसन को एक बार फेंट लेंगे इस तरीके से और इसको अच्छे से फेंटने के बाद हम यहाँ कंसिस्टेंसी दिखा देते हैं। ये देखिए थोड़ा सा पहले से ये गाढ़ा हो गया है, यानी जब बेसन फूला थोड़ा सा थिक हो गया, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो इसको फुलाने के लिए हम डाल देंगे यहाँ एक चम्मच रिफाइंड तेल। फ्रेंड्स ये नॉर्मल तेल नहीं है, हमने इसको अच्छे से गर्म करके ऐड किया है। इसके जगह आप चाहे तो मीठा सोडा भी एक पिंच डाल सकते हैं, जिससे बहुत अच्छे से ये पकौड़े फूलेंगे। तो अब इसको ऐसे डीप करना है, मिर्च की डंठल को पकड़ना है, बेसन में ऐसे घुमाते हुए इसे अच्छे से कोट कर लेना है बेसन से। ये देखिए, और अब हम इसे थोड़ा सा एक मिनट रुकने के बाद तेल में इसे डालेंगे और एक एक करके डालेंगे फ्रेंड्स, ज़्यादा मत डालिएगा नहीं तो चिपक जाएगा। और थोड़ा सा जब ये कुक हो जाएगा तब हम इसे स्पैचुला की हेल्प से ऐसे स्टर करते हुए फ्राई कर लेंगे। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट ये हमारा मिर्च का पकौड़ा बनके तैयार होता है। तो इसको अलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल एकदम सुनहरा कलर आने तक। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो मिर्च पकौड़ा है बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे तेल से निकाल लेंगे। तो इसे थोड़ा सा हम ऐसे स्पैचुला से निकालेंगे और एक मिनट रुक जाएंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। इसी प्रोसेस से सारे पकौड़े को हम फ्राई कर लेंगे। तो अब हमने यहाँ सर्व कर दिया है फ्रेंड्स, बहुत बहुत ही मज़ेदार ये पकौड़ा बनके तैयार होता है। सारे पकौड़ों का टेस्ट थोड़ा सा मिलता जुलता है, लेकिन इसका एकदम अलग टेस्ट आता है।
बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि सर्दियों में बहुत ही मज़ा आता है पकौड़ा खाने में। तो मिर्च का ये पकौड़ा एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो फ्रेंड्स, मिर्च पकौड़ा की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री।